कि जो एक प्राणी के लिए जहर है, वो दूसरे प्राणी के लिए भी जहर की तरह ही काम करता है। जो चीज बैक्टीरिया को मारती है, वो आपको भी एक तरह से मारती है। तो पानी से धोने की बजाए, आप उसमें हल्दी और पवित्र राक डाल सकते हैं। थोड़ा नमक और हल्दी ठीक रहेगी, या आप नीम डाल सकते हैं। सबजियों को पानी से धोना अच्छा है, पर आप रसायन या केमिकल से भरे पानी से धो रहे हैं। रसायन से भरा पानी से मेरा मतलब है क्लोरीन, जो आप इसमें डाल रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें। इस धर्ती पर जीवन की प्रकृती ऐसी है, कि जो एक प्रानी के लिए जहर है, वो दूसरे प्रानी के लिए भी जहर की तरह ही काम करता है। शायद उसी हद तक नहीं। जो चीज बैक्टीरिया को मारती है, वो आपको भी एक तरह से मारती है, क्योंकि आपके शरीर का 52 प्रतेशत हिस्सा बैक्टीरिया है, वो आपको भी एक तरह से मारता है। शायद आप मरेंगे नहीं, पर ये आपको मारता है तो अगर आप लोरीन से बैक्टीरिया को मारते हैं तो आप एक तरह से अपने एक हिस्से को भी मारते हैं पर आपने ये खुद चुना है क्यूंकि लोग बड़ी संख्या में एक जगा रहने लगे हैं प्रेम की वज़ा से नहीं बलकि लालच, मजबूरी और दूसरी चीजों की वज़ा से तो जब लोग एक जगा ऐसे एकठे होते हैं तब कई तरह की मिलावटे होती हैं इस चीज को रोकने के लिए हम पानी में जहर डालते हैं क्योंकि उसमें काफी कुछ है उसे पैसे पी कर शायद आप मर जाएंगे तो आप मारना चाहते हैं हर दिन रसायने क्युद्ध हो रहा है पानी के जीव, शरीर के जीव और आप खुद सभी लड़ते हैं आप खुद एक जीव हैं आप में भी जहर फैल रहा है तो सबजी को नल के पानी से धोना सबसे अच्छा नहीं है अगर नल का पानी क्लोरीन मुक्त है तो धोना ठीक है वरना इसका बहतर तरीका है जैसे कि आम तोर पर भारत में करते हैं आपको कोई और पानी नहीं मिल सकता है पानी में क्लोरीन है ही तो आप पानी में थोड़ी सी विभूती और हल्दी डाल कर सबजियों को 15-20 मिनिट भिगो दें ये क्लोरीन वाले पानी से धूने से बहतर है आज पानी को शुद्ध करने के कई तरीके हैं शुद्धी करण के आधुनिक तरीके हैं पर वे पबलिक पानी के लिए नहीं हैं घरों में अलग-अलग तरह के शुद्धी करण होते हैं जिनसे पानी शुद्ध हो सकता है कम से कम पीने के पानी को सभी रसायनों से मुक्त करना अच्छा है तो पानी से धोने की बजाए आप उसमें हल्दी और पवित्र राख डाल सकते हैं अगर पवित्र राख नहीं है तो आप बस हल्दी डाल सकते हैं थोड़ा नमक और हल्दी ठीक रहेगी या आप नीम डाल सकते हैं आप घर पर कुछ नीम के पत्ते रख सकते हैं रोज आप उसी पानी को धो सकते हैं यही नीम की खुबसूरती है अगर आपके पास एक बाल्टी है जिसमें नीम है तो आप रोज उसी में सबजियां डाल सकते हैं और अपनी सबजियां निकाल कर पानी को बंद रख सकते हैं, काम हो जाएगा, धातू का बरतन सबसे अच्छा है, अगर तामबे या पीतल का कंटेनर हो तो अच्छा है, वरना स्टील का कंटेनर या कांच भी ठीक है.